आज रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 0.25 बेसिस से repo rate इंक्रीज किया। आज रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने reverse repo rate 0.25 basis से डिक्रीज किया। ये न्यूज़ आप लोगों ने कई बार सुनी होगी, बट क्या आप लोग जानते हैं कि repo rate या reverse repo rate ये क्या होता है, उसका क्या मतलब होता है? ये फाइनेंशियल टर्म्स के बारे में अपने देश के बहुत ही कम लोग जानते हैं। उसकी बेसिक सी वजह यह है कि अपने देश की जो फाइनेंशियल लिटरेसी है वो बहुत ज़्यादा कम है। उसी वजह से बहुत से लोगों को ये जो टेक्निकल टर्म्स होते हैं, जो finance के अंदर यूज़ होते हैं, उसकी नॉलेज नहीं है। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे ये repo rate क्या होता है, ये reverse repo rate क्या होता है और इसके क्या-क्या इफेक्ट होते हैं शेयर मार्केट में और इसके क्या-क्या इफेक्ट होते हैं मार्केट के ऊपर। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बहुत ही सिंपल भाषा के अंदर reverse repo rate और repo rate, इनका मतलब और ये आपकी लाइफ पर किस तरीके से इंपैक्ट करते हैं। Repo rate, repo rate refers to the rate at which commercial bank borrows money by selling their securities to the central bank of our country, that is Reserve Bank of India, to maintain liquidity in case of shortage of funds or due to some statutory measures. देखिए, ये तो था English meaning of repo rate, but ये अभी भी बहुत से लोगों को समझ में नहीं आया होगा। तो चलिए मैं आपको सिंपल सी भाषा में समझा देता हूँ कि ये repo rate क्या होता है। देखिए, आपको जब कभी भी loan लेने की ज़रूरत होती है तो आप कहाँ जाते हो? bank में, बरोबर। तो जब आप bank जाते हो तो वहाँ पर bank आपको loan के ऊपर इंटरेस्ट रेट चार्ज करता है eight percent, nine percent, ten percent, whatever. तो उसी तरीके से जब कभी भी bank को ज़रूरत होती है फंड की, तो वो जाता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास और वहाँ से वो loan लेता है। तो उस loan के एवज में जो bank reserve bank of India को इंटरेस्ट देता है या जो रिजर्व bank bank से चार्ज करती है, उसको कहते हैं repo rate. Repo rate actually होता है इंटरेस्ट ही, बट उसको एक नया टर्म देकर मार्केट में उतारा गया है ताकि कुछ वो डिफरेंट लग सके। तो I hope आपको समझा होगा कि repo rate किसे कहते हैं। जब कभी भी bank loan लेती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, तो उसे loan के ऊपर देना होता है इंटरेस्ट और उसी इंटरेस्ट को कहते हैं repo rate. बट ये जो इंटरेस्ट रेट होता है वो डिसाइड करता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। और ये जो repo rate जब कभी भी चेंज होते हैं तो इसका इंपैक्ट आपके लाइफ के ऊपर किस तरीके से होगा ये हम आगे जानेंगे और डिटेल में।
चलिए अब हम जानते हैं reverse repo rate क्या होता है। Reverse repo rate is when the RBI borrows money from the bank when there is excess liquidity in the market. The banks benefit out of it by receiving interest for their holding with the central bank.
देखिए, रिवर्स Repo Rate जो होता है वो repo rate से एग्जैक्टली अपोजिट होता है। Repo Rate में bank rbi से loan बोरो करती है। इस सिचुएशन में bank जो होती है वो rbi को loan देती है, मतलब rbi जो है bank से loan बोरो करती है in case of excess liquidity in the market. Market में जब कुछ ज़्यादा एक्सेस कैश हो जाता है जिसका यूटिलाइजेशन प्रॉपर नहीं होता है, तो उस वजह से जो है rbi bank से वो loan बोरो कर लेती है। और loan bank भी जो है वो rbi को loan इसीलिए देती है क्योंकि rbi जो है रिवर्स Repo Rate मार्केट रेट से ज़्यादा देती है bank को। तो इसमें bank को भी फ़ायदा होता है क्योंकि उनका जो फंड होता है वो सेफ हैंड में रहता है और उनको हायर इंटरेस्ट रेट्स भी मिलता है rbi की तरफ से। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि रिवर्स Repo Rate किसे कहते हैं।
सबसे पहले repo rate को जिस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है वो होता है टू कंट्रोल द inflation. जी हाँ, repo rate को महंगाई को कंट्रोल करने के लिए यूज़ में लिया जाता है। अब आप सोचोगे कि repo rate से महंगाई को कैसे कंट्रोल किया जाता है। देखिए, इसको भी मैं आपको समझाता हूँ एक सिंपल सी भाषा में। देखिए, जब कभी भी repo rate बढ़ता है तो उसका इम्पैक्ट ये होता है कि bank जो है, जो जिस पर loan देती है कस्टमर्स को, वो इंक्रीज करती है। और जैसे ही वो रेट इंक्रीज करेगी तो बहुत सारे जो बोरोवर होते हैं वो अपना जो फंड होता है वो मार्केट में कम यूटिलाइज करेगी, क्योंकि उन्हें उसके लिए ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा bank को। तो उस वजह से जब कभी भी जो बोरोवर होता है, अगर वो मार्केट में पैसा सप्लाई जो होता है, पैसों का जो सप्लाई होता है वो कम करेगा, पैसा कम पंप करेगा, तो उस वजह से किसी भी चीज़ की डिमांड जो होती है वो नीचे आ जाएगी। मतलब जो डिमांड होती है किसी भी चीज़ की वो डिक्रीज होगी, क्योंकि बहुत सा जो पैसा होता है वो कम पंप होता है मार्केट में। और जैसे ही डिमांड कम होगी तो किसी भी प्रोडक्ट का जो प्राइस होता है वो ऑटोमेटिकली जो है रिड्यूस होता है। तो बस जैसे ही रेट रिड्यूस होता है तो ऑटोमेटिकली जो महंगाई होती है वो भी डिक्रीज होगी। तो इसी तरीके से repo rate को बढ़ाकर rbi जो है महंगाई को कंट्रोल करती है। जितना पैसा मार्केट में कम जाएगा, जितना मार्केट में पैसा कम पंप होगा, उस वजह से जो है मार्केट में डिमांड भी कम होगी, क्योंकि लोग पैसे कम खर्च करेंगे due to high interest rate. और जैसे ही पैसा कम खर्च करेंगे तो डिमांड भी जो है ऑटोमेटिकली कम होगी, और जो डिमांड जैसे ही कम होगी किसी भी चीज़ की तो ऑब्वियसली उस चीज़ का रेट भी कम होगा। और उसी तर्ज पर जब कभी भी reservebnkofindia को मार्केट में डिमांड बढ़ानी है किसी भी चीज़ की, तो वो इस सिचुएशन में repo rate को डिक्रीज करती है, क्योंकि जब कभी भी repo rate डिक्रीज होगा तो bank loan कम रेट पर देगी लोगों को, जो बोरोवर होते हैं उसे कम रेट पर loan मिलेगा। और जैसे ही कम रेट के ऊपर loan मिलेगा तो बोरोवर ज़्यादा से ज़्यादा loan की तरफ जाएगा, loan लेगा और उससे अपने इन्वेस्टमेंट करेगा मार्केट में। और जैसे ही वो इन्वेस्टमेंट करना शुरू करेगा तो ऑटोमेटिकली जो प्रोडक्ट्स होते हैं मार्केट में, या जो भी रॉ मटेरियल होता है या मशीनरीज होती है, उसका ऑटोमेटिकली डिमांड बढ़ेगा। और जैसे ही डिमांड बढ़ेगा तो इनडायरेक्टली उसका रेट भी बढ़ेगा और उसी तरीके से अपनी जो economy होती है वो भी जो है ग्रो करेगी। ये तो बात हुई कि rbi जो है reporate को किस तरीके से यूज़ करता है और उसका क्या इम्पैक्ट होता है मार्केट के ऊपर। अब मैं आपको बताता हूँ कि reporate के इंक्रीज होने का आपके लाइफ के ऊपर क्या इम्पैक्ट होता है। देखिए, फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपने जो है हाउसिंग loan लिया है bank से। ये हाउसिंग loan जो होता है ये टाई होता है reporate से। मतलब जब कभी भी reporate इंक्रीज होगा तो bank जो है आपके हाउसिंग loan का जो इंटरेस्ट होता है उसको भी इंक्रीज करता है। और जैसे ही rbi कभी reporate इंक्रीज करेगी तो bank आपसे एक्स्ट्रा इंटरेस्ट चार्ज करेगी आपकी ईएमआई के ऊपर। मतलब आपका जो ईएमआई होता है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होगा और जैसे ही वो ईएमआई इंक्रीज होगा वो डायरेक्टली इफेक्ट करेगा आपके बजट के ऊपर, और जैसे ही वो आपके बजट के ऊपर इफेक्ट करेगा वो आपके लाइफ के ऊपर भी इफेक्ट करता है। बट ये सिचुएशन जो fixeddeposit करते हैं उनके लिए नहीं होती है, उनके लिए ये इंक्रीज इन reporate कभी भी बेनिफिट करता है। उसका रीज़न बताता हूँ आपको। देखिए, होता यह है कि reporate में जब कभी भी rbi रेट बढ़ाती है तो bank को rbi से loan लेना महंगा होता है। बट अगर वो fixeddeposit की तरफ जाती है, मतलब लोगों को कहती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है हमारे bank में fixeddeposit करिए, हम आपको एक्स्ट्रा इंटरेस्ट, एक्स्ट्रा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देंगे आपके fixeddeposit के ऊपर। तो उसमें होगा ये कि पब्लिक को ज़्यादा fixeddeposit के ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा तो पब्लिक जो है ज़्यादा से ज़्यादा bank के अंदर इन्वेस्ट करेगी। तो इस सिचुएशन के अंदर जो कोई भी bank के अंदर fixeddeposit करता है तो उनके लिए ये हाईली अप्रिशिएबल होगा और उनके लिए हाईली बेनिफिशियल होगा। तो जहां पर increase in reporate borrowers के लिए नेगेटिव न्यूज़ है, वहीं पर ये इन्वेस्टर्स के लिए एक अच्छी खबर होती है, क्योंकि उनको मिलता है extra interest rate on their deposits. I hope आपको ये समझ गया होगा कि reporate जो है मार्केट के ऊपर किस तरीके से इम्पैक्ट करता है, किस तरीके से reporate का यूज़ किया जाता है मार्केट के अंदर जो है inflation को कंट्रोल करने के लिए, या मार्केट में डिमांड सप्लाई को बढ़ाना कम करना, जो कुछ भी होता है ये reporate के ज़रिए ही किया जाता है rbi के द्वारा। तो I hope आप सभी को मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, और अगर आपको मेरे वीडियो से कुछ यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो कमेंट सेक्शन में एटलीस्ट थम्स अप तो भी कर दीजिए, और अगर आपको कुछ डाउट है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो। और मेरे पेज को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, ताकि आपको नेक्स्ट जो भी मैं वीडियो पोस्ट करूँ उसकी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।